हे गाइस, मेरा नाम है अर्पित और आज की इस video में मैं आपसे बात करने वाला हूँ टॉप 5G फ़ोन्स के बारे में जो हमें India में मिल जाएंगे और तो और फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर अंदर आपको वो फ़ोन्स मिल जाएंगे। मैं आपको ऐसे तीन फ़ोन्स बताने वाला हूँ जिन फ़ोन्स को आप आंख बंद करके ले सकते हो, तब आपकी जब प्रायोरिटी 5G हो और आपका डिसेंट कैमरा मेन प्रायोरिटी हो, बिल्ट वगैरह से ज़्यादा आपको फ़र्क ना पड़ता हो। स्टार्ट करते हैं भाई, हमारी लिस्ट में नंबर वन पे है iQOO Z6 5G। ये जो भाई फ़ोन है जब लॉन्च हुआ तो तहलका मच गया था। मेरे ख्याल से उस टाइम पे India में थोड़ा अच्छा दिखने वाला, कुछ ज़्यादा फीचर्स के साथ में आने वाला सबसे सस्ता 5G फ़ोन था। इसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन की तरफ से आने वाला 695, जो कि 6 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। साथ ही साथ इसमें आपको लिक्विड कूलिंग भी मिल जाती है, जो कि 10 लेयर्स वाली लिक्विड कूलिंग चैम्बर है। यहाँ पे आपको L P D D R four X वाली रैम देखने के लिए मिल जाती है। वहीं अगर मैं इस पर डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो इसमें आपको six point five inch, five eight inches के आपको डिस्प्ले पैनल देखने के लिए मिल जाता है। हालांकि ये I P S L C D panel है। साथ ही साथ आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, यानी कि मैं आपको लिस्ट में जितने नाम बताने वाला हूँ फ़ोन्स में, उनमें सबसे ज़्यादा यानी सबसे हाई रिफ्रेश रेट इसी फ़ोन में आपको मिल जाता है। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है। D C I P three white colour gamut भी देखने के लिए मिल जाता है। और इसका जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो भी सबसे कम है, यानी कि नाइन्टी, नाइन्टी पॉइंट सिक्स वन आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ टू फोर्टी हर्ट्ज का आपको टच सैम्पलिंग रेट भी देखने के लिए मिल जाता है। बात कर लीजिए इस फोन के कैमरे के बारे में, तो यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने के लिए मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो एंड 2 का आपको डेप्थ मिल जाता है, यानी कि आपको सिर्फ एक ही जो है लेंस वो काम का है, बाकी जो दो दो मेगापिक्सल के चिपका दिए वो सिर्फ दिखाने के लिए हैं। फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो 16 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी आपको मिल जाएगी इस फोन में फाइव थाउजेंड एम एच की, साथ ही साथ चार्जर भी मिल जाएगा 18 वॉट का, और यहाँ पे आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो जितने हमें बड़े बड़े ब्रांड्स देखने के लिए मिल जाते हैं, एप्पल हो गया फिर सैमसंग हो गया, अपने हाई एंड फ़ोन्स में, इवन गूगल भी अपने हाई एंड फ़ोन्स में 18 या 30 वॉट 20 वॉट का चार्जर क्यों देते हैं, इसके पीछे एक रीज़न है। 18 वॉट और 20 वॉट का जो चार्जर रहता है, जो इवन 30 वॉट का भी जो चार्जर रहता है, जो लिथियम आयन बैटरी रहती है उनकी जो लाइफ इंक्रीज़ करता है, ये बोलना चाहिए, जो हमें आजकल मिल जाते हैं 100 वॉट 200 वॉट, उससे बेसिकली हमारी बैटरी की लाइफ ख़राब ही होती है, इंक्रीज़ नहीं होती है। लिस्ट में हमारा सेकंड नंबर पे नाम है redmi Note 11T 5G या फिर Poco M4 Pro। ये दोनों ही फ़ोन पे की बेसिकली एक ही है, बट बाहर से कपड़े जो है चेंज कर दिए, प्राइसिंग का थोड़ा बहुत फ़र्क है। पोको मिल जाएगा आपको पंद्रह हज़ार रुपये में और रेडमी आपको मिल जाएगा सोलह हज़ार रुपये में। इस फ़ोन में आपको प्रोसेसर मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 वाला, जो कि एक अच्छा प्रोसेसर माना जा रहा है। UFS 2.2 की स्टोरेज आपको देखने के लिए मिल जाती है। आउट ऑफ द बॉक्स ये जो फ़ोन है एंड्रॉयड 11 पे चलता है, जो कि बेस्ड है, सॉरी एम आई यू आई 13 पे चलता है, जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड 11 पे। यहाँ पे आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगा 6.6 इंच की 90 हर्ट्ज वाली I P S L C D panel. साथ ही साथ आपको यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 3 का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने के लिए मिलेगा। बेसिकली यहाँ पे आपको डुअल कैमरा का सेटअप देखने के लिए मिलेगा और जो सेकेंडरी लेंस है वो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है।
इस फ़ोन में भी आपको फ्रंट कैमरा की सेल्फी यानी कि जो सेल्फी है 16 मेगापिक्सल की मिल जाएगी। बैटरी के डिपार्टमेंट में बात करी जाए इस फ़ोन की 5000 थाउज़ेंड की आपको बैटरी मिलेगी और साथ में आपको 33 वॉट का चार्जर मिल जाएगा। कंपनी ऐसा क्लेम करती है कि जो फ़ोन है जीरो टू हंड्रेड सिक्सटी यानी one percent to hundred percent sixty minute में हो जाएगा। साथ ही साथ इस फ़ोन की जो प्राइसिंग है वो सोलह हज़ार रुपये है। बैंक वगैरह ऑफर मिला के आपको अच्छा पंद्रह हज़ार रुपये का पड़ जाएगा। या फिर अगर आपको पंद्रह हज़ार रुपये का ही चाहिए तो आपको पोको एम फोर प्रो भी आप ऑप्ट कर सकते हो। उसमें अगर आप बैंक ऑफर लगाओगे तो शायद एक हज़ार रुपये सस्ता पड़ जाएगा। बात कर लीजिए लिस्ट में सबसे लास्ट फ़ोन के बारे में जो कि है realme 9 5G। अब ये जो फ़ोन आया था उस टाइम पे अब मुझे अच्छे से याद है कि बहुत ज़्यादा लोग डिसअपॉइंट हो गए थे, कुछ ज़्यादा कमाल नहीं करा था, इसलिए रियलमी 10 सीरीज़ आने में थोड़ा वक्त लग रहा है। ऐसा बोला जा रहा है कि रियलमी 10 सीरीज़ जो है दिवाली के आसपास लॉन्च कर सकते हैं। बाकी अब देखने वाली बात है कब लॉन्च होगा। हालांकि इस फ़ोन में आपको डायमेंसिटी 810 वाला प्रोसेसर मिल जाता है, वही प्रोसेसर जिस जो आपको Redmi Note 11T 5G में देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे UFS 2.1 की स्टोरेज ऑफर करी गई है। Realme UI 2.1 पे चलता है जो कि बेस्ड है एंड्रॉइड 11 पे। यहाँ पे आपको 6.5 इंचेस का 90 हर्ट्ज वाला IPS पैनल देखने के लिए मिल जाएगा जो कि ऑफर करता है पीक ब्राइटनेस 600 निट्स की। यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलेगा। प्राइमरी लेंस जो है वो 48 मेगापिक्सल का है और बाकी दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो एंड डेप्थ मिल जाएंगे। फ्रंट आपको यहाँ पे 16 मेगापिक्सल की सेल्फी ऑफर करी गई है। और बैटरी, यहाँ बैटरी के डिपार्टमेंट में बात करी जाए तो यहाँ पे 5000 थाउज़ेंड एम एच की ह्यूज बैटरी मिलती है जिसको चार्ज करने के लिए 18 वॉट का चार्जर आपको मिल जाता है। इस फोन की प्राइसिंग बात करें अमेजॉन पे तो है फोर्टीन नाइन फाइव जीरो, चौदह हज़ार नौ सौ पचास रुपये में आपको ये फ़ोन अमेजॉन पे अवेलेबल है। वैसे लिस्ट में जो मैंने आपको तीन नाम बताए तीनों ही फ़ोन आप आंख बंद करके ले सकते हो, लेकिन इन तीनों में से आप मेरा फेवरेट पूछेंगे तो मेरा फेवरेट है iQOO Z6 5G। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको देखने के बाद पंद्रह हज़ार रुपये के नीचे कौन कौन से फ़ोन आपके लिए 5G phone specially best होंगे इस बारे में अंदाज़ा लग गया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, इस वीडियो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और शेयर जरूर करिए।